जय हिंद मेरे दोस्तों, आज हम prashnavali 3.2 का ncert बुक टेंथ क्लास का प्रश्न क्रमांक एक का भाग नंबर वन इस video के अंदर हम लोग आज कवर करेंगे, जो दो चर वाले rekhik samikaran का प्रश्न होगा। प्रश्न कह रहा है, कक्षा एक्स के दस विद्यार्थियों ने एक गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, और इसमें जो कह रहा है किस माध्यम से ज्ञात करने के लिए, तो यहाँ समझेंगे कि निम्नलिखित समस्याओं में rekhik samikaran के युग्म बनाएं और उनके ग्राफीय विधि से हल कह रहा है करने के लिए। ठीक है, तो आइए अब देखते हैं इस प्रश्न को कैसे हम लोग ग्राफीय विधि से हल करते हैं। ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले देख लेंगे कि कक्षा एक्स के दस विद्यार्थियों ने, ठीक है, तो कक्षा एक्स है जिसमें दस विद्यार्थी है, तो हो सकता है इसमें लड़का और लड़की दोनों होगा। तो लिखेंगे सबसे पहले माना लड़का का संख्या, ठीक है, माना लड़का का संख्या कितना है, एक्स होगा, और लड़की और लड़कियों, ठीक है, लड़कियों की संख्या क्या होगा, वाई होगा। ठीक, तो इसमें क्या कहा कि एक्स कक्षा कक्षा एक्स के विद्या दस विद्यार्थियों ने एक गणित की पहेली में, तो आप यहाँ देख लेंगे कि इसका मतलब है कक्षा जो एक्स है इसमें लड़का और लड़की दोनों मिलाकर के दस विद्यार्थी है। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे क्या, एक्स प्लस वाई बराबर दस, जो कि इसको इक्वेशन एक लेना है ऐसे। ठीक है, फिर आगे पढ़ते हैं तो आगे क्या कह रहा था प्रश्न, कह रहा है कि यदि लड़कों की संख्या, क्या कह रहा है, यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है। ठीक है, तो यहाँ हम सबसे पहले देख लेंगे, यहाँ क्या है कि लड़कों की संख्या है, ठीक है, जो लड़कियों की संख्या से बोल रहा है क्या, चार यहाँ अधिक है, इस तरह से लिखेंगे। और इस तरह से लिखने के बाद क्या करेंगे, x प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, और a प्लस में है बराबर के दाएं साइड जाएगा तो माइनस चार हो जाएगा। ये समीकरण क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। ठीक है, अब ये दो समीकरण के माध्यम से हम देख लेते हैं सबसे पहले कि लड़के और लड़कियों की संख्या होता हमको कितना है। ठीक है, इसके बाद हम ग्राफीय विधि को यूज करेंगे। तो यहाँ हम देखेंगे, लिखेंगे समीकरण समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, ठीक है, एक और दो को जोड़ने पर, तो इसको जोड़ रहे हैं सबसे पहले x प्लस वाई बराबर क्या हो गया दस, x माइनस वाई बराबर क्या हो गया माइनस चार, ठीक है। अब इसको जोड़ लेते हैं, तो यहाँ जोड़ेंगे तो x और x को जोड़ेंगे क्या होगा टू एक्स, और ये प्लस में y है और माइनस में है तो प्लस माइनस तो कट जाएगा बराबर, इसको जोड़ेंगे तो दस में से माइनस चार घटेगा तो कितना बचेगा छः। तो इस तरह से अगर देखें तो x बराबर कितना हो जाएगा छः और बट्टा में ये दो, तो कितना हो जाएगा दो तिया छः, तो यहाँ तीन हो गया, x बराबर क्या हो गया तीन निकल गया। तो x किसको हम माने थे तो लड़का का, तो लड़का का संख्या इसमें कितना है, लड़का का संख्या जो है इसमें हमको तीन है, ठीक है। तो अब लड़कियों का निकालेंगे तो लिखेंगे क्या, समीकरण, समीकरण एक में x का मान रखने पर, ठीक है, कर मान रखने पर, तो यहाँ समीकरण एक क्या था, x प्लस वाई बराबर क्या है दस, ठीक है। यहाँ हम देख लेते हैं यदि समीकरण, तो समीकरण x प्लस वाई बराबर क्या है दस, जो एक है ये, तो यहीं पर हम क्या कर लेंगे, अब x का मान जो हमको तीन निकला है ये x के जगह रख लेंगे, तो क्या लिखेंगे तीन प्लस वाई बराबर क्या होगा दस, तो y बराबर क्या होगा दस, और प्लस में तो इधर आएगा माइनस में, तो y बराबर क्या हो गया सात। इसका मतलब लड़कियों, ठीक है, लड़कियों की संख्या कितना हो गया तो सात हो गया, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्या, ग्राफीय विधि से देखेंगे। अब ग्राफीय विधि से, ठीक है, अब हम लोग ग्राफीय विधि से देखेंगे तो यहाँ समीकरण एक हमको दिया हुआ है, x प्लस वाई बराबर क्या हुआ है दस दिया हुआ है, ठीक है। तो ये इक्वेशन एक है, इसको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा ग्राफीय विधि बनाने के लिए कि हमको x और y का कम से कम दो दो वैल्यू हमको निकाल लेना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ कैसे निकालेंगे, तो देखिए समीकरण एक हमको दिया था, क्या दिया था, x प्लस वाई बराबर दस दिया था, ठीक है ना। तो इसको क्या करेंगे सबसे पहले कि x के जगह हम जीरो रख लेते हैं तो y का मान निकल जाएगा। तो क्या लिखेंगे x बराबर जीरो, तो लिखेंगे क्या x का जगह जीरो प्लस वाई बराबर क्या हो गया दस, तो y बराबर कितना हो गया दस, ठीक है। तो y का वैल्यू हमको आ गया इसमें दस आ गया, ठीक है। फिर क्या करेंगे, फिर इसमें y का वैल्यू हम जीरो रख लेते हैं, ठीक है। इसलिए रख रहे हैं क्योंकि आसानी से ये निकल जा रहा है, तो फिर है x प्लस वाई बराबर क्या, दस। तो y की जगह कितना रखना है हमको, जीरो रखना है। तो लिखेंगे x प्लस जीरो बराबर दस, तो क्या होगा, x बराबर दस। तो यहाँ x बराबर हमको कितना आ गया, तो दस आ गया। तो यहाँ हम x के जगह दस लिख लेंगे, ठीक है। तो समीकरण एक का जो बॉक्स जो हुआ x और y का, इतना हमको निकल गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, समीकरण दो को देखेंगे, ठीक है। समीकरण दो से, ठीक, तो समीकरण दो का हम देख लेते हैं कि इक्वेशन नंबर हमको कितना पता है। तो x माइनस वाई बराबर क्या है, माइनस चार। तो इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पर यूज करते हैं अभी। तो क्या करेंगे, x माइनस वाई बराबर माइनस चार, और ये बॉक्स को इस तरह से बना लेते हैं ऐसे x y, ठीक है ना। तो ऐसे हो गया। अब क्या करेंगे यहाँ कि x का वैल्यू यहाँ हम फिर जीरो रखेंगे, उसी तरह से रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ x बराबर जब जीरो रखेंगे तो क्या होगा, जीरो माइनस चार बराबर माइनस चार, ऐसे होगा। अब जीरो माइनस चार घटाएं, माइनस वाई घटाएंगे तो माइनस वाई और बराबर माइनस चार, तो माइनस से माइनस कट गया, तो y बराबर क्या हो गया, चार। तो यहाँ y बराबर चार आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर y का वैल्यू इसी तरह से हम फिर जीरो रख लेंगे, ठीक। तो यहाँ देखिए आप अगर रखते हैं, अगर हम फिर लिखेंगे तो क्या होगा, x माइनस वाई बराबर क्या होगा, माइनस चार। तो x माइनस जीरो बराबर माइनस चार, तो x बराबर क्या होगा, यहाँ यहाँ माइनस चार आ गया, ठीक है। X बराबर हमको क्या आ गया यहाँ, माइनस चार। तो इसी तरीका से यहाँ क्या लिख लेंगे हम, माइनस चार लिखेंगे। अब देखेंगे दोस्तों ग्राफ को हम कैसे आप ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि समीकरण एक का ये बॉक्स आ गया और समीकरण दो का ये बॉक्स आ गया। तो आइए आप वीडियो में लगातार बने रहेंगे। अब देखिए कि ग्राफ को हम लोग कैसे बनाते हैं। अब देखिए ग्राफ को क्या किए हम, इस तरह से ग्राफ का एक पेज ले लिए हैं और इसमें क्या किए, यहाँ देख लिए कि x और y का वैल्यू इसमें सबसे अधिक कितना है, तो सबसे अधिक 10 है। तो क्या किए, 10 इस साइड भी ले लिए हैं और 10 इस साइड भी हम ले लिए हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, सो देखिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि x का वैल्यू कितना है, तो जीरो है, ठीक है। तो यहाँ जीरो जीरो तो होबे करता है। Y का वैल्यू कितना है, तो 10 है, ठीक है। देखिए इसके पीछे माइनस नहीं है, तो y वाला में हम 10 में आएंगे, ठीक है। तो y 10 में चलेंगे तो ऊपर हो गया 10 यहाँ पर, तो इसको क्या लिखना पड़ेगा, जीरो दस, तो लिखेंगे जीरो कॉमा दस लिख लिए, ठीक है। इसके बाद फिर आगे हम बढ़ेंगे तो x का वैल्यू कितना है, 10 है, तो x का वैल्यू यहाँ पर 10 है, ठीक है, और नीचे क्या है जीरो, तो यहाँ पर लिखेंगे दस कॉमा जीरो। ठीक है, तो सबसे पहले क्या हो गया कि ये बिंदु से ये बिंदु मिल गया। ठीक है, यहाँ पर ये छोटा सा ये ग्राफ का पेज है तो इसमें छोटा सा लाइन है, तो इसलिए क्या किए यहाँ पर दो चार छः आठ दस बारह इस तरह से ले लिए हैं। अब इसको क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ मिला लेते हैं इसको। ठीक है, ऐसे हम इसको मिला लेंगे और मिलाने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर हम समीकरण का मान लिख देंगे। तो क्या था इसका, ये x प्लस वाई बराबर ये दस का था। ठीक है, अब हम देखेंगे ये जो सेकेंड बॉक्स है, अब सेकेंड बॉक्स को यहाँ पर मिलाते हैं। तो देखिए सेकेंड बॉक्स क्या है कि x का वैल्यू जीरो है, तो ऑलरेडी यहाँ जीरो हो गया। अब y का वैल्यू कितना है, चार है। ठीक है, y का चार है तो यहाँ y हो गया चार, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, जीरो कॉमा चार, तो लिखेंगे जीरो कॉमा चार, इस तरह से लिखेंगे। ठीक है, इसके बाद आगे देखते हैं तो x का मान कितना है, माइनस चार, तो यहाँ x में हम आएंगे माइनस चार। ठीक है, और y का जीरो है तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस चार कॉमा जीरो। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसको हम यहाँ पर मिला लेते हैं, तो इसको इस तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि ऐसे हम इसको मिला लेंगे। ठीक है, जब इसको जब हम इस तरह से मिला लेंगे तो यहाँ पर भी क्या करेंगे, हम ये इक्वेशन का मान लिख देंगे। क्या लिखेंगे, x माइनस वाई बराबर माइनस चार। तो दोस्तों ये फाइनली हमारा अब ग्राफ बन करके तैयार हो गया है। यदि आप लोगों को video अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और अधिक से अधिक अपने मित्रों के पास क्या करेंगे तो इसे शेयर कर लेंगे।